नमस्ते, मैं धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं 7 days guide. जब भी हम किसी अनजान जगह पे जाते हैं तो उस जगह का नाम अपने गूगल मैप में डालते हैं तो हमारे सामने उसकी डायरेक्शन आ जाती है। इस वीडियो में मैं इसी के बारे में बताने वाला हूं कि कैसे गूगल मैप पे आप अपना घर, दुकान या फिर हॉस्पिटल, जिम, स्कूल कैसे ऐड करेंगे ताकि आप तक कोई भी आसानी से गूगल मैप के जरिए पहुंच सके। तो आइए जानते हैं बिना समय गंवाए।
सबसे पहले हम अपना गूगल मैप एप्लीकेशन ऑन कर लेंगे। गूगल मैप एप्लीकेशन ऑन करने के बाद यहाँ पे नीचे देख लीजिए बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, जिसमें से एक कंट्रीब्यूट का है। हम कंट्रीब्यूट पे क्लिक करेंगे। अब ऊपर आएंगे थोड़ा सा, यहाँ पे एडिट मैप के बगल में add place का ऑप्शन दिख रहा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे ऐड नेम पे अपना नाम डालेंगे। जैसे सपोज मान लीजिए अगर आप जिम ऐड कर रहे हैं तो जिम का नाम डालेंगे, या फिर स्कूल ऐड कर रहे हैं तो स्कूल का नाम डालेंगे, या फिर जो भी आपका दुकान मकान जो भी ऐड कर रहे हैं आप उसका नाम डाल देंगे। चलिए जैसे हम मान लेते हैं हम अपना घर ही ऐड कर रहे हैं तो हम यहाँ पे नाम डाल देंगे धर्मेंद्र होम। अब हम यहाँ पे ऐड कैटेगरी पे क्लिक करेंगे। जैसे ये होम है तो हम यहाँ पे होम लिख देते हैं। बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे यहाँ पे, home, audio store, home auditorium company, जो भी है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारा है होम स्टे, तो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे, वो नहीं आ रहा। अब ये देखिए आ गया। उसके नीचे है यहाँ पे ऐड लोकेशन। हमें यहाँ पे लोकेशन ऐड करना पड़ेगा कि हमारा जो होम स्टे है वो किस लोकेशन पे है। तो हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे अपडेट लोकेशन ऑन मैप। इस पर क्लिक कर देंगे तो हम डायरेक्टली मैप पे आ जाएंगे। अब हम नीचे इस साइन पे क्लिक कर देंगे। इस साइन पे क्लिक करेंगे तो हमारा एग्जैक्ट लोकेशन सामने आएगा। थोड़ा सा हम इसको जूम करके सेंटर में लाएंगे और यहाँ पे जूम कर लिए। जूम करने के बाद हम इसको यहाँ पे ऊपर ओके कर देंगे। अब हम यहाँ पे ऐड आवर्स पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको चुनना पड़ेगा कि आप अपना घर, दुकान या फिर जिम कब से कब तक खोलना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज that Sunday को ऑफ रहेगा तो इसको छोड़ देंगे ऐसे ही। यहाँ पे मंडे पे क्लिक कर देंगे। मंडे को अगर आप खोलना चाहते हैं तो मंडे को कब से कब तक खोलना चाहते हैं यहाँ पे टाइम सेट करेंगे आप। जैसे nine A M to five P M है, जैसे हम फाइव पी एम ना करके यहाँ पे अगर आप सिक्स पी एम करेंगे तो यहाँ पे सिक्स पी एम हो जाएगा। उसी तरीके से अगर ट्यूसडे को आप खोलना चाहते हैं ट्यूसडे पे क्लिक कर देंगे। ट्यूसडे पे भी टाइम बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। उसी तरीके से वेडनेसडे, फिर थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे सब कुछ कर देंगे। ये देख लीजिए नीचे एक ऑप्शन है ऐड और रिमूव स्पेशल आवर। इसका मतलब ये हुआ कि आप अपने दुकान या फिर जिम को किसी खास पर्व त्यौहार या फिर किसी खास दिन पे अगर दो घंटे ज़्यादा खोलना चाहते हैं या फिर दो घंटे कम खोलना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऐड कर पाएंगे। इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ से हम डेट सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे चलिए मई ट्वेंटी सिक्स को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे ऐड ओपन आवर पे क्लिक कर देंगे और आप यहाँ पे डालेंगे कब से कब तक ओपन रखना चाहते हैं। चलिए ओपन का टाइम हम डाल देते हैं। जैसे सपोज मान लीजिए कि उस दिन हम फाइव ए एम से और क्लोजिंग का टाइम होगा रात के दस बजे। और ये सब करने के बाद हम यहाँ पे ऊपर जाएंगे और डन पे क्लिक कर देंगे। उसके नीचे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन, यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर ऐड कर सकते हैं, नीचे वेबसाइट अपना ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड ओपनिंग डेट पे हम क्लिक कर देंगे। अब आप यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे कि आपकी दुकान कब ओपन हुई थी। अगर आपको पता नहीं है तो I don't know पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे। नीचे एक ऑप्शन है ऐड ए फोटो का, ऐड ए फोटो पे क्लिक करके आप अपने दुकान या फिर मकान या फिर जिम का फोटो भी ऐड कर सकते हैं। सब कुछ करने के बाद आप यहाँ पे ऊपर इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद गूगल के द्वारा वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई करने के बाद आपका फाइनली प्लेस गूगल मैप पे ऐड हो जाएगा। वेरीफाई करने में कुछ घंटे या फिर एक दिन भी लग सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरीके से आप किसी भी प्लेस को गूगल मैप पे आसानी से ऐड कर पाएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के बीच शेयर करिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।